सब्सक्राइब कीजिए Techmaster Munshi यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को हमारे लेटेस्ट वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, पिछले वीडियो पर फिर से आप लोगों का वही पुराना वाला रिस्पॉन्स देखकर बहुत अच्छा लगा। बस आप इसी तरह अपना प्यार और सपोर्ट हमेशा बनाए रखिए। तो दोस्तों, हाजिर है आप लोगों की सेवा में Samsung Galaxy C nine Pro tips and tricks का दसवां पार्ट। इस पार्ट में मैं आपको Samsung Galaxy C nine Pro के कुछ और नए tips and tricks और कुछ advance features के बारे में बताऊंगा। साथ ही आज के इस वीडियो में होगा Techmaster Munshi चैनल का पहला गिव अवे। और इतना ही नहीं, इस वीडियो के एंड में मैं लेने वाला हूं आप लोगों के कुछ कमेंट्स, तो देखते रहिए इस वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आप देख रहे हैं Techmaster Munshi. तो चलिए बिना वक्त गंवाए शुरू करते हैं। Yo Techmaster Munshi. तो नंबर एक है सिक्योर स्टार्टअप। जयरुल हसन ने कमेंट करके पूछा था कि ये सिक्योर स्टार्टअप क्या है। तो दोस्तों, सिक्योर स्टार्टअप एक सिक्योरिटी फीचर है। ये आपके तब काम आता है जब आप अपने डिवाइस को स्टार्ट यानी कि ऑन करते हैं, तब ये आपके डिवाइस को सुरक्षा प्रदान करता है। जब आपका फ़ोन खो जाता है या चोरी हो जाता है, तब ये फीचर आपके फ़ोन और उसमें स्टोर किए हुए डेटा को सिक्योर रखता है और गलत हाथों में जाने से रोकता है। चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। तो इसके लिए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाइए और लॉक स्क्रीन एंड सिक्योरिटी पर टैप कीजिए। उसके बाद जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आपको सिक्योर स्टार्टअप का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको ओपन कीजिए। अब यहाँ आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। पहला है require pattern when device powers on और दूसरा है do not require. तो आपको पहला ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ से ओके कर देना है। अब आपसे पैटर्न मांगा जाएगा तो अपना पैटर्न डाल दीजिए बस। तो ये तो हो गई इसकी सेटिंग। अब बात करते हैं इसके काम की। तो दोस्तों, जैसा कि शुरू में मैंने आपको बताया था, ये तब काम करेगा जब आप अपने फ़ोन को स्विच ऑन करेंगे। उस वक्त आपसे पैटर्न मांगा जाएगा और जब तक आप पैटर्न नहीं डालेंगे तब तक आप अपने फ़ोन का कोई भी फंक्शन इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। उस वक्त आपसे पैटर्न मांगा जाएगा और जब तक आप पैटर्न नहीं डालेंगे तब तक आप अपने फ़ोन का कोई भी फंक्शन यूज नहीं कर पाएंगे। ये फीचर तब बहुत काम आएगा जब आपका फ़ोन खो जाएगा या चोरी हो जाएगा। तब अगर आपके फ़ोन में ये फीचर ऑन रहेगा तो अगला चोर आपके फ़ोन को यूज नहीं कर पाएगा, क्योंकि जैसे ही वो आपके फ़ोन को ऑन करेगा तो उससे पैटर्न मांगा जाएगा। बिना सही पैटर्न डाले वो आपके फ़ोन को चाह कर भी ऑन नहीं कर पाएगा और इस तरह से आपका फ़ोन और डेटा दोनों सेफ और सिक्योर रहेंगे। तो दोस्तों, देखने में ये एक बहुत ही मामूली सा फीचर लगता है, लेकिन है बड़े काम का। इसे हमेशा ऑन रखिए। उसके बाद नंबर दो है ओपेरा मैक्स। सोनू शर्मा ने इसके लिए कमेंट किया था। तो दोस्तों, ओपेरा मैक्स हमारे फ़ोन में मुख्य रूप से दो काम करता है।
पहला डेटा सेविंग और दूसरा सिक्योर कनेक्शन। अगर बात करें डेटा सेविंग की तो दोस्तों आपको पता ही है, हम लोग दिन भर downloading, web surfing, Facebook, WhatsApp वगैरह यूज करने के लिए इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं और इसमें हमारा बहुत सारा डेटा खर्च होता है। ओपेरा मैक्स क्या करता है कि खर्च होने वाले डेटा को कंप्रेस कर देता है, जिसकी वजह से बहुत ही कम डेटा खर्च हो पाता है, यानी कि एक तरह से डेटा की बचत होती है। तो यही काम है ओपेरा मैक्स के डेटा सेविंग फीचर का। अगर बात करें दूसरे फीचर यानी कि सिक्योर कनेक्शन की, तो दोस्तों जब आप अपने फ़ोन को किसी लोकल वाईफाई से कनेक्ट करते हैं तो आपने देखा होगा कि नोटिफिकेशन बार में ओपेरा मैक्स का नोटिफिकेशन आ जाता है, जो आपसे सिक्योर वाईफाई यूज करने की रिक्वेस्ट करता है, क्योंकि लोकल वाईफाई से अपने फ़ोन को कनेक्ट करना सेफ नहीं है। आप सोचते हैं कि यार फ्री वाईफाई मिल रहा है, चलो जी भर के यूज करते हैं, और ये भूल जाते हैं कि यह आपके फ़ोन के लिए कितना खतरनाक हो सकता है। दोस्तों अपने फ़ोन को कभी भी अनजान या अनसिक्योर्ड वाईफाई से कनेक्ट ना करें, क्योंकि इससे आपके फ़ोन को हैक किया जा सकता है, आपका सारा डेटा चोरी किया जा सकता है और आपके क्रेडिट या डेबिट कार्ड के डिटेल्स भी चुराई जा सकती है। और कई बार हैकर्स जानबूझकर अपने वाईफाई को ओपन रखते हैं, यानी कि पासवर्ड लगाकर नहीं रखते, ताकि लोग उनके वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट हों और वो उनकी डिटेल्स चुरा सकें। तो दोस्तों ओपेरा मैक्स का जो सिक्योर कनेक्शन फीचर है वो क्या करता है कि आपके डिवाइस और उस वाईफाई नेटवर्क के बीच जो भी डेटा का आदान प्रदान होता है उसको एनक्रिप्ट कर देता है, यानी कि आपके फ़ोन और उस वाईफाई नेटवर्क के बीच एक सुरंग बन गई है जिसने आपके फ़ोन को सीधे उस वाईफाई नेटवर्क से जोड़ दिया है। और अब जो भी डेटा ट्रांसफ़र होगा वो इस सुरंग के अंदर ही अंदर होगा। इसका मतलब ये हुआ कि बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आपके डेटा के साथ छेड़छाड़ नहीं कर पाएगा, लेकिन वो व्यक्ति आपके डेटा को हैक कर सकता है जिसके वाईफाई नेटवर्क से आपका मोबाइल कनेक्ट है। इसके काफ़ी चांसेज हैं। तो दोस्तों मेरी तो आपको यही सलाह है कि आप कभी भी फ्री वाईफाई के लालच में ओपन और अनसिक्योर्ड वाईफाई से अपने डिवाइस को कनेक्ट ना करें। उसके बाद नंबर तीन है connect to P C. Asad Hussain का ये कमेंट पढ़कर मुझे लगा कि इसके बारे में आपको बताना ही चाहिए कि अपने फ़ोन को लैपटॉप या कंप्यूटर से कैसे कनेक्ट करें। वैसे तो ज़्यादातर लोग इसके बारे में जानते होंगे, लेकिन जो लोग नहीं जानते या जिन्होंने नया नया लैपटॉप खरीदा हो और पहले कभी फ़ोन को लैपटॉप से कनेक्ट ना किया हो, तो ऐसे लोगों की जानकारी के लिए मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा कि हम किसी भी फ़ोन को लैपटॉप या कंप्यूटर से कैसे कनेक्ट करें। तो दोस्तों ये कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत ही आसान है। इसके लिए आपके पास एक सही ढंग से काम करने वाली डेटा केबल होनी चाहिए। मैं सही ढंग से काम करने वाली केबल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कई बार हम कोई भी केबल ले लेते हैं और उसके सपोर्टेबल नहीं होने के कारण हमारा फ़ोन लैपटॉप से कनेक्ट नहीं हो पाता। इसलिए पहले ये चेक कर लें कि आपकी डेटा केबल बिल्कुल सही है।
उसके बाद आपको अपने फ़ोन में एक छोटी सी सेटिंग करनी होगी। इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है और डेवलपर ऑप्शंस पर टैप करना है। यहाँ स्क्रॉल करके नीचे जाना है और यू एस बी डिबगिंग के ऑप्शन को ऑन कर देना है। उसके बाद थोड़ा और नीचे जाना है और यू एस बी कॉन्फ़िगरेशन पर टैप करना है। यहाँ आपको एम टी पी यानी कि मीडिया ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल को सिलेक्ट करना है। बस अब अपने फ़ोन को डेटा केबल की मदद से अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर दीजिए। कनेक्ट करते ही आपके फ़ोन पर एक पॉपअप विंडो डिस्प्ले होगी जिसमें आपका लैपटॉप आपके फ़ोन का डेटा एक्सेस करने की परमिशन मांगेगा, जिसे आपको अलाउ करना है। बस अब आपका फ़ोन आपके लैपटॉप से कनेक्ट हो चुका है और आप जो करना चाहते हैं कर सकते हैं। और अगर लैपटॉप से कनेक्ट करने के बाद आपके फ़ोन में कोई पॉपअप विंडो दिखाई ना दे तो केबल को लैपटॉप के दूसरे या तीसरे स्लॉट में लगाकर देखिए। अगर फिर भी काम ना करे तो भैया आपकी केबल में प्रॉब्लम है, किसी दूसरी केबल से ट्राई कीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी और अब आपको अपने फ़ोन को लैपटॉप या कंप्यूटर से कनेक्ट करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर चार है ऐप्स मैनेजमेंट। दोस्तों आप अपने फ़ोन में अलग अलग काम के लिए बहुत सारी ऐप्स यूज करते हैं। आपने देखा होगा कि जब भी हम प्ले स्टोर से कोई ऐप डाउनलोड करते हैं तो हमसे वो कई सारी परमिशंस मांगती है, जैसे कि कैमरा, स्टोरेज, कॉन्टैक्ट्स और लोकेशन एक्सेस करने की परमिशन। आप लोग यहाँ एक बहुत बड़ी गलती कर देते हैं और वो ये कि बिना सोचे समझे किसी भी ऐप को सारी परमिशंस दे देते हैं और कई बार तो वो परमिशंस भी दे देते हैं जिसकी उस ऐप को कोई ज़रूरत ही नहीं है, जैसे कि किसी टॉर्च ऐप को लोकेशन एक्सेस करने की परमिशन देना। आप ये बिल्कुल भी नहीं सोचते कि टॉर्च ऐप को लोकेशन की क्या ज़रूरत है, उसे तो सिर्फ फ्लैश की ज़रूरत है क्योंकि वो एक टॉर्च ऐप है। खैर आपके फ़ोन में ऐसी बहुत सारी ऐप्स हैं जो बिना किसी ज़रूरत के आपका डेटा एक्सेस कर रही है। आपको उनका पता लगाना है और उनको रोकना है, लेकिन कैसे? चलिए मैं आपको इन ऐप्स का पूरा मैनेजमेंट समझाता हूँ। तो इसके लिए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाइए और ऐप्स पर टैप कर दीजिए। यहाँ आपको अपने फ़ोन में जितनी भी ऐप्स हैं सबकी एक लिस्ट मिल जाएगी। खैर यहाँ ऊपर राइट कॉर्नर में जो थ्री डॉट्स का ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसके ऊपर टैप कीजिए। यहाँ आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलेंगे। पहला ऑप्शन है सॉर्ट बाय साइज, यानी कि आप इन सारी ऐप्स को साइज के हिसाब से सॉर्ट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है डिफ़ॉल्ट ऐप्स। अगर आपने किसी स्पेसिफिक काम के लिए कोई डिफ़ॉल्ट ऐप सेट कर रखी है तो आप यहाँ देख सकते हैं और उसकी परमिशंस को चेंज भी कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपके फ़ोन में तीन ब्राउजर्स हैं, एक Samsung ब्राउज़र, दूसरा क्रोम ब्राउज़र और तीसरा यूसी ब्राउज़र। अब मान लीजिए आपने यूसी ब्राउज़र को डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र सेट कर रखा है, तो आप अपने फ़ोन में कोई भी लिंक ओपन करेंगे तो वो सीधे यूसी ब्राउज़र में ओपन होगी। लेकिन प्रॉब्लम तब होती है जब कोई वेब पेज यूसी ब्राउज़र में ठीक से सपोर्ट नहीं करता और आप उसे क्रोम ब्राउज़र में ओपन करना चाहते हैं, तब आपको पहले उस लिंक का यू आर एल कॉपी करना पड़ता है, फिर क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके उसके एड्रेस बार में पेस्ट करना पड़ता है। ठीक ऐसे ही डिफ़ॉल्ट ऑडियो या video player, default camera app, default photo editor, इन सब के मामले में भी यही होता है। तो अगर आप किसी ऐप को डिफ़ॉल्ट ऐप नहीं रखना चाहते तो यहाँ से उसकी परमिशंस को बंद कर सकते हैं। यहाँ अलग अलग कैटेगरी दे रखी है, browser app, calling app, messaging app, home screen, और यहाँ आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको डिफ़ॉल्ट ऐप का सिलेक्शन कैसे करना है। और यहाँ सेट एज डिफ़ॉल्ट ऑप्शन की मदद से आप किसी भी ऐप को डिफ़ॉल्ट ऐप सेट कर सकते हैं। उसके बाद तीसरा ऑप्शन है ऐप परमिशंस का। यहाँ आप देख सकते हैं कि बॉडी सेंसर को कितनी ऐप्स एक्सेस कर रही है, कैलेंडर को कितनी ऐप एक्सेस कर रही है, और इसी तरह camera, contacts, location, microphone, phone, S M S और स्टोरेज को कितनी कितनी ऐप्स एक्सेस कर रही है। आप मैन्युअली चेक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि किसी ऐप को उस चीज़ की परमिशन की कोई ज़रूरत ही नहीं है फिर भी वो एक्सेस कर रही है तो आप उसकी परमिशन को बंद कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ कॉन्टैक्ट्स की परमिशन देखता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं काफ़ी सारी जो ऐप्स हैं मेरे कॉन्टैक्ट्स को एक्सेस कर रही है। और ये देखिए यूसी ब्राउज़र भी कॉन्टैक्ट्स को एक्सेस कर रहा है। क्यों भाई, यूसी ब्राउज़र को कॉन्टैक्ट्स की क्या ज़रूरत है? स्टोरेज का तो फिर भी समझ में आता है, लेकिन कॉन्टैक्ट्स की कहाँ ज़रूरत है? तो अगर आपके फ़ोन में भी कोई ऐसी ऐप है जो गलत परमिशन लेकर आपका डेटा एक्सेस कर रही है तो आप उसे तुरंत प्रभाव से बंद कर दीजिए। उसके बाद चौथा ऑप्शन है सिस्टम ऐप्स का, यानी यहाँ आपको उन ऐप्स की लिस्ट मिल जाएगी जो सिस्टम ऐप्स हैं, यानी हमारे फ़ोन को चलाने वाले सिस्टम का हिस्सा है और बहुत ही ज़रूरी ऐप्स हैं। ये ऐप्स प्री इंस्टॉल्ड आती है और इनको हम अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। उसके बाद पांचवा ऑप्शन है स्पेशल एक्सेस का। यहाँ कुछ स्पेशल चीज़ें हैं जैसे कि डिवाइस एडमिनिस्ट्रेटर और चेंज सिस्टम सेटिंग जैसी बहुत ही महत्वपूर्ण परमिशंस हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि इन परमिशंस को कौन कौन सी ऐप्स एक्सेस कर रही है। अगर आपको कुछ गड़बड़ लगती है तो आप उस ऐप की परमिशंस को बंद भी कर सकते हैं। छठा और लास्ट ऑप्शन है रीसेट ऐप प्रीफरेंसेस का, यानी यहाँ आप ऐप्स की प्राथमिकता या वरीयता को रीसेट कर सकते हैं। उसके बाद नंबर पाँच है नोटिफिकेशन सेटिंग। दोस्तों, क्या आप जब भी अपना फ़ोन अनलॉक करते हैं तो आपको दुनिया भर के नोटिफिकेशंस मिलते हैं? क्या आपको बहुत सारे फालतू नोटिफिकेशंस मिलते हैं? क्या आप इन नोटिफिकेशन से परेशान हो चुके हैं? क्या आप इनसे छुटकारा पाना चाहते हैं? अगर हाँ तो आप सही जगह आए हैं। मैं आपको बताने वाला हूं ऐसी नोटिफिकेशन सेटिंग जिससे आपको सिर्फ वही नोटिफिकेशंस मिलेंगे जो ज़रूरी है। तो आइए चलते हैं अपने फ़ोन की सेटिंग्स में और ओपन करते हैं नोटिफिकेशन के ऑप्शन को।
यहाँ आप देखेंगे कि बहुत सारी ऐप्स हैं और उनके सामने ऑन और ऑफ का बटन है। इसका मतलब ये है कि जब ये बटन ऑन रहेगा तो उस ऐप के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे और जब आप इसे बंद कर देंगे तो उस ऐप का कोई भी नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगा। ये तो हो गई नॉर्मल सेटिंग। अब बात करते हैं एडवांस सेटिंग की। तो इसके लिए आपको यहाँ एडवांस पर टैप करना है और किसी भी ऐप को ओपन करना है। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं हमें कई ऑप्शंस मिल जाते हैं, यानी इस ऐप के नोटिफिकेशंस को आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको किसी ऐप के सारे नोटिफिकेशन चाहिए तो आपको अलाउ नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन को ऑन रखना है और अगर एक भी नोटिफिकेशन नहीं चाहिए तो इसे ऑफ कर दीजिए। दूसरा ऑप्शन, अगर आप चाहते हैं कि नोटिफिकेशंस तो आए मगर रिंगटोन ना बजे तो शो साइलेंटली का ऑप्शन चुन सकते हैं। वहीं तीसरे ऑप्शन से आप ये तय कर सकते हैं कि लॉक स्क्रीन के ऊपर आपको नोटिफिकेशंस की डिटेल किस तरह से दिखाई दे। अगर आप हाइड कंटेंट को सेलेक्ट करेंगे तो आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर हर नोटिफिकेशन की जगह हिडन कंटेंट लिखा हुआ दिखाई देगा। वहीं अगर आप do not show notifications को सेलेक्ट करते हैं तो आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर नोटिफिकेशंस की कोई डिटेल दिखाई नहीं देगी। उसके बाद चौथे ऑप्शन यानी कि सेट एज प्रायोरिटी को अगर आप ऑन रखते हैं तो उस ऐप के नोटिफिकेशंस को प्राथमिकता से दिखाया जाएगा, यानी उस ऐप के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले और अनिवार्य रूप से दिखाई देंगे। तो आपको तय करना है कि किस ऐप के नोटिफिकेशंस आपको ऑन रखने हैं और किस ऐप के बंद, किस ऐप के नोटिफिकेशंस साइलेंटली आने चाहिए और किस ऐप के नोटिफिकेशंस रिंगटोन के साथ, ये आपको तय करना है। इसके अलावा नोटिफिकेशन पैनल से भी आप किसी ऐप के नोटिफिकेशंस को साइलेंट या ब्लॉक कर सकते हैं। इसके लिए आपको उस नोटिफिकेशन पर लॉन्ग प्रेस करना है, यानी एक दो सेकंड तक दबा कर रखना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह से तीन ऑप्शंस आ जाएंगे, जो आपको सेलेक्ट करना है कर दीजिए बस। तो इस तरह से आप अपनी मनपसंद नोटिफिकेशन सेटिंग करके ज़रूरी और काम के नोटिफिकेशंस प्राप्त कर सकते हैं और फालतू और गैर ज़रूरी नोटिफिकेशंस को बंद कर सकते हैं। अब बात करते हैं कुछ कमेंट्स की जिनके बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है। तो पहला कमेंट है अताउल्ला अंसारी का। ये लिखते हैं, सेपरेट ऐप साउंड क्या है, कैसे यूज करें और जी I app बनाने का सही तरीका बताएं Samsung ऐप वीडियो प्लेयर से। तो भाई सेपरेट ऐप साउंड का मतलब है कि आप हर ऐप के नोटिफिकेशंस के लिए अलग अलग साउंड्स यानी कि रिंगटोन सेट कर सकते हैं। और रही बात जी I app बनाने का सही तरीका बताने की, तो आप मुझे ये बताइए कि पहले मैंने जो तरीका बताया था वो क्या गलत था?
Samsung वीडियो प्लेयर की मदद से जी I F बनाने का तरीका मैं पहले ही बता चुका हूँ, तो भाई पुराने वीडियोज़ को देखिए, शायद दूसरे या तीसरे पार्ट में आपको ये मिल जाएगा। अगला कमेंट है नौशाद खान का। इन्होंने लिखा है कि स्मार्ट स्टे के बारे में बताइए ना please sir please C seven pro का। तो नौशाद भाई, आप जैसे बाकी लोग जो इस चैनल से हाल ही में जुड़े हैं और जिन्होंने मेरे पिछले वीडियोस नहीं देखे, उन सब से मैं यही कहना चाहता हूं कि पहले आप पुराने वीडियोज़ को देख लीजिए। हो सकता है आप जिस चीज़ के बारे में पूछना चाहते हैं वो मैं पहले ही बता चुका हूँ, तो आप पहले सारे वीडियोज़ को देख लीजिए। अगर उनमें कोई ऐसी चीज़ है जिसके बारे में मैंने अभी तक नहीं बताया हो तो उसके बारे में आप पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर बताऊंगा। और नौशाद भाई, स्मार्ट स्टे के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूं। आपके पास Samsung का कोई सा भी फ़ोन हो, भले ही सी नाइन pro हो या C seven pro, J seven हो या ए सेवन, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। स्मार्ट स्टे हर Samsung फ़ोन में सेम काम करता है। खैर चलिए अब बात करते हैं गिव अवे की। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि जिस प्रोडक्ट को सबसे ज़्यादा वोट मिलेंगे मैं उसी का गिव अवे सबसे पहले करूंगा, और सबसे ज़्यादा वोट मिले हैं पेन कैमरा को। तो दोस्तों आज मैं इस पेन कैमरा का गिव अवे कर रहा हूं। गिव अवे में हिस्सा लेने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक और शेयर करना है और एक कमेंट करना है जिसमें आपको बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और इस चैनल पर आगे आप किस तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं, यानी कि आप वीडियोज़ को और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए सुझाव दे सकते हैं। आपका खुले दिल से स्वागत है। और इसके अलावा आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है बस। तो बस यार आज के इस वीडियो में इतना ही।